जै मतदी वक्रतुंड महाकाय सूर्य कोटी समप्रभर निर्विग्नम कुरुमेदेव सर्वकारेश्यू सर्वदा अगर आपको लग रहा है कि आपके शत्रू दिन बदिन बढ़ते ही जा रहे हैं तो इस बार गनेश चतूर्थी पर बिना अपने शत्रों को नुकसान पहुँचाए एक खास उपाय कर सकते हैं आप इसको करने से आपको ऐसा कुछ भी नहीं मैसूस होगा कि आपने भी उनके लिए गलत कर्म किया है एक छोटा सा उपाय जो आपके शत्रों को खुद ही आपसे दूर कर देगा करना क्या है आपको आपने गनेश चतूर्थी से शुरू करकर लगातार दस दिन शमी के पत्ते लेने हैं शमी के पत्तों को कच्चे दूद से धोना है सफेद चंदन का तिलक इसके उपर लगाना है और ये तिलक लगाकर अपने माथे से लगाकर किसी भी मंदिर में जाकर गनेश जी की मूर्ती के समक्ष उनके सिर के उपर यहां रख कर आना है ऐसा करने से आपके शत्रू अपने आप ही आपसे